हरियाणा विधानसभा चुनाव के बाद नायब saini सरकार अब निकाय चुनावों की तैयारियों में जुट गई है, जिसको लेकर सीएम saini ने विधायक दल की बैठक की, जिसमें निकाय चुनावों को लेकर रणनीति बनाई गई है। कहा जा रहा है कि इस बार BJP किसी भी तरह का रिस्क नहीं लेना चाहती है, जिसके लिए BJP ने कांग्रेस समेत विपक्षी दलों को चुनावी मैदान में पछाड़ने के लिए मास्टर प्लान बनाया है। बता दें, चुनाव के दौरान फील्ड के कई अधिकारियों व कर्मचारियों की भूमिका पर सवाल उठ चुके हैं। अधिकारियों पर ये आरोप लगाए जा रहे थे कि उन्होंने चुनाव के दौरान BJP के खिलाफ माहौल भुनाने की कोशिश की है। इतना ही नहीं, BJP ने जब हार पर मंथन की बैठक की तो इंटरनल रिपोर्ट्स में भी ये सामने आया था कि चुनावों के दौरान बड़ी संख्या में अधिकारियों व कर्मचारियों ने कांग्रेस की मदद और BJP का विरोध किया है। ऐसे में फील्ड में तैनात अधिकारियों व कर्मचारियों को विधायकों व पार्टी उम्मीदवारों के फीडबैक के हिसाब से बदला जा सकता है। बता दें, कई जिलों के डी सी और एस पी सरकार पहले ही बदल चुकी है। ऐसे में किसी भी तरह की गलती से बचने के लिए पार्टी ने पहले ही जमीनी स्तर पर बड़े बदलाव कर रही है। बता दें, राज्य में अब शहरी निकायों के चुनाव प्रस्तावित है, जो कि अगले साल जनवरी से फरवरी तक होने की पूरी संभावना है। प्रदेश में आठ नगर निगमों, चार निगम परिषदों और बाईस नगर पालिकाओं के चुनाव होने हैं। ऐसे में बड़ा सवाल है कि क्या BJP को इसका फायदा मिलेगा या नहीं।